नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 22 NOVEMBER 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल है, केरला में दो आईएएस ऑफिसर को सस्पेंड कर दिया गया, इससे संबंधित है। क्या क्या देखेंगे इस आर्टिकल में हम? इस आर्टिकल में सबसे पहले हम ये देखेंगे कि सस्पेंड का मतलब क्या होता है। एक सस्पेंड किया जाता है निलंबन, एक किया जाता है बर्खास्त, इन दोनों के बीच में अंतर देखेंगे। इसके बाद में देखेंगे किसी भी सिविल सर्वेंट को किस प्रकार से सस्पेंड किया जा सकता है, किस आधार पे किया जा सकता है, इसके बारे में देखेंगे। फिर इनके संबंधित रूल क्या है उनके बारे में देखेंगे। फिर इन रूल में कमियां क्या है और फिर फाइनली वे फॉरवर्ड के बारे में देखेंगे। तो हमारा पूरा आर्टिकल है वो कवर हो जाएगा। इसमें हम बात करें ये प्रीलिम और मेंस दोनों के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो चलिए आर्टिकल शुरू करते हैं। बात करते हैं पहले सस्पेंशन के बारे में, सस्पेंड, उसके बाद में देखेंगे डिसमिसल यानी बर्खास्त के बारे में। सस्पेंड यानी निलंबित और डिसमिस यानी बर्खास्त, इसके बारे में बात करते हैं। न्यूज़ हम बाद में देखेंगे, पहले बात करते हैं सस्पेंशन का मतलब क्या होता है। सस्पेंशन का मतलब होता है temporary pause of unemploy right to work their employ, यानी कि कोई भी व्यक्ति है वो गवर्नमेंट जॉब में काम कर रहा है, ठीक है, ये गवर्नमेंट जॉब में काम कर रहा है, तो टेम्परेरी मतलब अस्थायी रूप से उसे उसके काम करने से रोक दिया जाएगा, यानी कि उसका काम करने का जो अधिकार है उसे रोक दिया जाएगा। और इस दौरान उसकी जो पैसे हैं ना वो मिलती जाएगी। इस दौरान इसकी जो सैलरी है, पे बैक है, पे चेक है, वो मिलता रहेगा, वो चालू रहेगा। उसे केवल उसे काम करने से रोक दिया जाएगा। और ये इसलिए रोका जाएगा क्योंकि उसमें सस्पेंशन चल रहा है, यानी कि उस पर कोई इन्वेस्टिगेशन हो रहा है। अब इन्वेस्टिगेशन हो रहा है तो अगर ये अधिकारी अगर अपना काम करता रहेगा तो वो इन्वेस्टिगेशन में बाधा डाल सकता है, इसलिए इसे काम करने से रोक दिया जाएगा जब तक ये इन्वेस्टिगेशन हो नहीं जाता है। सस्पेंशन का मतलब ये होता है। सस्पेंशन का मतलब होता है टेम्परेरी रूप से उस अधिकारी को अपना काम करने से रोक दिया जाना और इस दौरान उसको सैलरी मिलती रहेगी। उसके बाद में होता है डिसमिसल। इसमें है ना उसको काम करने से रोक दिया जाता है, साथ ही साथ में उसको सैलरी भी नहीं मिलती और ये परमानेंट होता है, परमानेंट टर्मिनेशन हो जाता है। इसे एम्प्लॉयमेंट के कॉन्ट्रैक्ट से हटा दिया जाता है, कोई जॉब में बेनिफिट नहीं मिलता है, कोई बेनिफिट प्रिविलेज सब कुछ बंद हो जाता है। ये अंतर होता है बर्खास्त में। तो ये हिंदी मीडियम में कर्मचारी को अपने अधिकारों से रोक दिया जाता है अस्थायी रूप से, वेतन इसमें चालू रहता है और उसे जॉब के दौरान मतलब कर्मचारी को काम करने से रोका जाता है जब तक ये जांच चल रही होती है। बर्खास्त में परमानेंट रूप से उसको हटा दिया जाता है, ठीक है, वेतन वगैरह सब कुछ मिलना बंद हो जाता है। दोनों में अंतर देख लिया। अब बात करें कि ये न्यूज़ में क्यों है। न्यूज़ में इसलिए दो आईएएस ऑफिसर थे केरला में, इनका नाम एन प्रशांत और दूसरा था गोपाल कृष्ण। इन दोनों को all Indian civil service all Indian civil service conduct rule उन्नीस सौ अड़सठ नाइनटीन सिक्सटी एट इसके तहत इनको सस्पेंड कर दिया गया। कारण क्या था?
ये जो एन प्रशांत थे इन इन पे वो दोष का कारण लगाया गया है, इन्होंने सोशल मीडिया का दुरुपयोग किया है और अपने जो सीनियर अधिकारी होते हैं उनके खिलाफ कुछ अंडरमीन करने का काम किया, अंडरमीनिंग करने का काम किया है, इसलिए इनको सस्पेंड कर दिया गया। दूसरे जो थे गोपाल कृष्णन जी, इनको क्यों किया कर दिया गया है सस्पेंड? क्योंकि इनकी व्हाट्सअप में कुछ ऐसी चैट वगैरह मिली थी, ठीक है, ऐसी व्हाट्सअप में कुछ रिलीजियस चैट मिली थी, इसके कारण इनको बर्खास्त कर दिया गया। अब हम डिटेल में ये नहीं देखेंगे कि इसमें क्या हुआ था, क्या इन पे आरोप लगे, क्या नहीं लगे, ये हमारे काम के नहीं, बस एग्जाम्पल आप यूज़ कर सकते हो। केरला में दो आईएएस ऑफिसर को इस बेस पे हटा दिया गया था क्योंकि उन्होंने सोशल मीडिया का दुरुपयोग किया है। इसलिए सिविल सर्विस की और सोशल मीडिया के बारे में देखो, आजकल के सिविल सर्वेंट आपने देखा होगा, आईएएस ऑफिसर वगैरह, वो सोशल मीडिया पे काफ़ी एक्टिव है, ठीक है, रॉयल एंट्री दिखाते हैं। तो ये चीज़ है वो इनके रूल के खिलाफ है। कोई भी अधिकारी है वो इस जो हमारे ऑल इंडिया सर्विस रूल है ना उसका वायलेट नहीं कर सकते, उसमें सोशल मीडिया वगैरह उसका लिमिटेशन, लिमिट यूज़ के बारे में बात की गई है। तो इसके लिए ये एक्शन भी लिया जा सकता है। ये चीज़ है आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हो कि इनकी क्या किस प्रकार से इनको सोशल मीडिया का उपयोग करना चाहिए। अगर इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन आए तो ये आप एग्जाम्पल देखिए इसका उपयोग कर सकते हो। बात करें relevance of all Indian service conduct rule उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ के जो रूल है उसका रेलेवेंस क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो रूल है वो बात करते हैं कोई भी सिविल सर्विस है, कोई भी सिविल सर्वेंट है, कोई भी ऑफिसर है, उसको एथिक्स, इंटीग्रिटी, पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी और अपहोल्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वैल्यूज़, यानी एथिक यानी नैतिकता उसे, इंटीग्रिटी, पॉलिटिकल न्यूट्रलिटा यानी कि राजनीतिक तटस्थता और संवैधानिक के जो मूल्य हैं उनको बचा के रखना है, उसके लिए काम करना है। साथ ही साथ में इसमें कुछ चिंताएं भी देखने को मिलती है। ये जो रूल है ना ये 1968 में बनाए गए थे। अब इसमें कुछ चुन मतलब इसमें कुछ इश्यूज हो गए हैं। इश्यूज मतलब क्या देखने को मिलते हैं, क्या इसमें चुनौतियाँ देखने को मिलती है। सबसे पहले ये बहुत पुराने हो गए, काफ़ी ओल्ड है और उन्नीस सौ अड़सठ में सोशल मीडिया वगैरह ये थे नहीं। तो अब जो है ना चेंजेस देखने को मिल रहा है, जैसे कि पहला पॉइंट यही आता है, lack of explicit social media guidelines. मतलब इस जो भी रूल में उसमें सोशल मीडिया के बारे में कोई स्पेशल प्रावधान नहीं किया गया है। यहाँ पे देखो हिंदी मीडियम वालों, स्पष्ट सोशल मीडिया के लिए कोई दिशा निर्देश है उसका अभाव है। तो पहला इस नियम में कमी यही है, सोशल मीडिया के लिए कोई स्पष्ट दिशा निर्देश नहीं है, ठीक है। तो ये एक कमी देखने को मिलती है। उसके बाद में सेवा के लिए अनुचित, कोई भी सदस्य है वो सेवा करता है उसके लिए अनुचित क्या है, इसकी भी जो व्याख्या है ना काफ़ी ब्रॉड है, काफ़ी व्यापक है, तो इसमें लूपहोल ज़्यादा है। कोई स्पष्ट इसकी डेफिनेशन होती, व्या-, जो व्याख्या होती तो इसका दुरुपयोग नहीं किया जाता है। सिंपल इसका एग्जाम्पल यूँ समझो कि कोई भी आईएएस अधिकारी है, ठीक है, उसे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसके लिए एक वो पूरी एक लिस्ट बनी होनी चाहिए। बट यहाँ पे कोई लिस्ट है नहीं, ऐसे बोला कि ये सेवा के लिए उचित है या अनुचित है, यहाँ पे कुछ भी ऐसा स्पष्ट नहीं लिखा गया, इसलिए कोई भी आईएएस अधिकारी इसका मिसयूज़ कर सकता है। या फिर आईएएस ऑफिसर को किसी को फंसाना है तो वो भी मिसयूज़ कर सकता है कि ये चीज़ है वो सेवा के लिए अनुचित है या नहीं है, वो तय करेंगे। तो स्पष्ट व्याख्यान का अभाव है। शक्ति का असंतुलन, अब शक्ति का असंतुलन का मतलब क्या है, जो भी वरिष्ठ सीनियर अधिकारी होते हैं या फिर कोई पॉलिटिशियन होते हैं वो अपने जो निचले अधिकारी होते हैं, जूनियर अधिकारी, उनको निशाना बनते हैं, उनको परेशान करने का काम करते हैं। तो ये चीज़ें देखने को मिलती है प्रॉब्लम के रूप में। अब इसमें सुधार क्या किया जा सकता है? आपको आपको प्रॉब्लम पता है ना, तो आप सुधार कर सकते हो। क्या सुधार किया जा सकता है? पहले विशिष्ट सोशल मीडिया दिशा निर्देश, मतलब स्पष्ट गाइडलाइन होनी चाहिए। सोशल मीडिया की जो गाइडलाइन होनी चाहिए वो काफ़ी स्पष्ट होनी चाहिए। अगर स्पष्ट गाइडलाइन होनी चाहिए, मतलब कोई भी सिविल सर्वेंट है उसको क्या काम करना है सोशल मीडिया पे जाके, किस प्रकार से इसका उपयोग करना है, ये पहले से तय होगा ना, तो वो इसका मिसयूज़ नहीं करेगा। इसलिए जो गाइडलाइन है वो स्पष्ट होनी चाहिए, ठीक है। अनु प्रतिबंधित सामग्री क्या क्या है ये सारी परिभाषित कर दिया जाए और वो अपने अधिकार है उसका किस प्रकार से उपयोग करे, इसके लिए पूरा एक सिस्टम होना चाहिए। साथ ही साथ में जो रूल बनाए गए हैं ना वो काफ़ी स्पष्ट होने चाहिए। हमने अभी देखा था सेवाओं के लिए क्या उपयुक्त है क्या अनुपयुक्त है, इसके लिए पूरी सूची होनी चाहिए, एक लिस्ट होनी चाहिए। इस लिस्ट में लिखा होना चाहिए कि ये जो नियम है, ये जो काम है वो सिविल सर्वेंट नहीं कर सकता है, ये काम है वो सिविल सर्वेंट कर सकता है। इसके बारे में एक स्पष्ट नियमों की सूची होनी चाहिए, एक लिस्ट होनी चाहिए। तो ये दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हो वे फॉरवर्ड में। तीसरा बात करता है जिम्मेदारी से गुमनाम, यानी कि कोई भी अधिकारी है उसे अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी निभानी है और ये रेस्पॉन्सिबिलिटी एनोनोमिटी के साथ में निभानी है। ये जो आजकल अधिकारी होते हैं वो सोशल मीडिया पे आके अपना काम दिखाते हैं, इससे क्या होता है, जनता में एक अलग भावना बन जाती है इन अधिकारियों के प्रति। तो गुमनामी रहते हुए अपना काम करना, सोशल मीडिया उसका उपयोग विवेकपूर्ण होना चाहिए, तर्कसंगत रूप से सोशल मीडिया का उपयोग करना चाहिए, लोगों को जागरूक करने के लिए सोशल मीडिया का उपयोग करना, गलत तरीके से नहीं। कोई भी स्कीम आई है तो उसे लोगों तक पहुंचाने के लिए आप उपयोग कर सकते हो, ऐसे नहीं कि आप कहीं घूम रहे हो, आपके पास बहुत सारी गाड़ी आ रही है तो उसके वीडियोस डालें, तो ये सब है वो मिसयूज़ में आ जाता है। साथ ही साथ में संतुलन को परिवर्तन करें, कोई वरिष्ठ अधिकारी है, कोई लीडर है, कोई नेता है, वो मनमानी कार्रवाई नहीं कर सकते, जो जूनियर अधिकारी है उनके लिए सुरक्षा के लिए भी मैकेनिज्म होने चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल सोशल मीडिया के बारे में था, सिविल सर्वेंट के बारे में, तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल था, काफ़ी मस्त पॉइंट थे, इसको आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है जी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल में। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो डायबिटीज़ से संबंधित है, ठीक है। हम बात कर लेते हैं डायबिटीज़ के बारे में। तो दो प्रकार की डायबिटीज़ होती है, there are two type of diabetes, diabetes type one और टाइप टू, ये दो प्रकार की होती है। टाइप वन के बारे में बात करें तो ये बात करता है, इसमें क्या होता है, हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली यानी हमारी इम्यून सिस्टम होता है, ये अग्नाशय में जो इंसुलिन बनाने वाली कोशिकाएं होती है, सेल होती है, उनको कर देती है नष्ट। ये हमारा माना कि एग्जाम अन्ना अग्नाशय है, ठीक है, ये हमारा है न्यू, न्यूरो सिस्टम यानी प्रतिरक्षा तंत्राली। ये प्रणाली है ना, इसमें एक सेल होती है, कोशिकाएं होती है, जो क्या बनाती है, इंसुलिन। अभी जो इंसुलिन बनाने वाली कोशिका है इनको कर देगी नष्ट, तो ये इंसुलिन बनेगा नहीं। अब इंसुलिन से क्या होता है, आपके शरीर का इंसुलिन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। आपका जो ब्लड होता है ना, उसको नियंत्रण रखने के, रेगुलेट रखने के लिए इंसुलिन की आवश्यकता होती है। तो इंसुलिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर इंसुलिन नहीं बनेगा तो आपका ये किस प्रकार से मैनेज होगा? ये दिन पर एवरी डे आवश्यकता होती है इंसुलिन की, पूरी तरह आवश्यकता होती है वो किस प्रकार से आपका ब्लड है वो रेगुलेट हो, इसके लिए इंसुलिन की आवश्यकता होती है। बट इस प्रकार से इंसुलिन मैनेज हो नहीं पाता है। अब ये ज़्यादातर प्रॉब्लम है ना वो युवाओं में ज़्यादा देखा जाता है, इसलिए इसे किशोर मधुमेह यानी जुवेनाइल डायबिटीज़ भी कहा जाता है, क्योंकि ये यूथ में ज़्यादा देखने को मिलता है। इसमें कैरेक्टर, इसके लक्षण के बारे में बात करें तो क्या होता है, मूत्र उत्सर्जन ज़्यादा होता है, इसे पॉलीयूरिया कहा जाता है। थ्री प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, भूख बहुत ज़्यादा लगती है, वजन कम होता है, आपका विजन दृष्टि उसमें दिक्कत देखने को मिलती है, थकान आपको देखने को मिलती है, यानी फटीग देखने को मिलती है। ये सारे इसके लक्षण हैं। टाइप टू के बारे में बात करें तो इसमें क्या होता है, देखो हमने देखा था यहाँ पे तो इंसुलिन बनाने वाली जो कोशिकाएं होती है वो नष्ट कर दी जाती है। और टाइप टू में बात करें तो इसमें क्या है कि इंसुलिन है वो कम ही बनता है, मतलब अप्रभावी हो जाता है, या इंसुलिन का उत्पादन है, प्रोडक्शन होता है वो कम हो जाता है। अब 95% के जो पेशेंट है ना उनमें इंसुलिन टाइप टू होता है, टाइप वन बहुत कम लोगों में होता है, टाइप टू ज़्यादा देखने को मिलता है। ठीक है जी। इसमें क्या होता है, अगर आपका बहुत ज़्यादा एक साथ ही अचानक वेट बढ़ गया है, आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हो, शारीरिक रूप से निष्क्रिय पड़े हो, तो वो उसके कारण ये देखने को मिलता है। साथ ही साथ में है ना टोबैको के सेवन से भी ये देखने को मिल जाता है। ठीक है। अब ये लास्ट में इसके लक्षण देखने को मिलते हैं। मोस्ट ऑफ the लक्षण इसके सेम ही होते हैं, वही ज़्यादा मूत्र विसर्जन है, प्यास लगना, ये सारी चीज़ें होती है। बट इसके जो लक्षण होते हैं काफ़ी लंबे समय बाद में देखने को मिलते हैं, इसलिए इसमें जो इलाज है उसमें भी समस्या देखने को मिलती है। अब ये सुर्खियों में क्यों होता है, वाई न्यूज़, न्यूज़ के बारे में बात करें तो ये रिपोर्ट आई थी दो हज़ार तेरह में द लैंसेट की, इसके अकॉर्डिंग बात की गई थी कि ये है ना डायबिटीज़, इसकी संख्या है वो बढ़ गई है, भारत में दो सौ बारह मिलियन हो गई है डेटा, भारत में दो सौ मिलियन प्लस है वो डायबिटीज़ के पेशेंट है, इतना यूज़ कर लो, एग्जैक्ट आंकड़ा याद रखने की आवश्यकता नहीं है। एक सौ ती-, सौ मिलियन प्लस ऐसे लोग हैं जिनके लिए अभी निदान है, मतलब सुधार का काम ही स्टार्ट नहीं हुआ है। अब यहाँ पे ये डेटा दे रखा है उन्नीस सौ नब्बे से दो, दो मतलब दो हज़ार के बीच में, नाइनटीन नाइन्टी से दो two two thousand twenty two के बारे में बात करें तो पहले कितने थे, दो सौ मिलियन पेशेंट थे, अब आठ सौ मिलियन हो गए। मतलब इसमें पेशेंट की लगातार संख्या वो चार गुना बढ़ी है। ये चीज़ भी यूज़ कर सकते हो, ज़्यादा यूज़ करने की जरूरत नहीं है। डायबिटीज़ के पेशेंट में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है और यहाँ पे ये फैक्ट यूज कर याद करने की जरूरत नहीं, आपको ये चीज़ याद रखनी है। भारत है वो डायबिटीज़ की सूची में फर्स्ट नंबर पे आता है, चाइना है वो सेकंड नंबर पे आता है। तो इस ये कुछ फैक्ट दे रखे हैं। कौन कौन से फैक्ट इंपॉर्टेंट है? पहले डायबिटीज़ के बारे में लगातार संख्या बढ़ती जा रही है। पहले कितने थे, दो सौ मिलियन थे, अभी कितने हो गए, आठ सौ मिलियन। डायबिटीज़ में भारत का पहला स्थान आता है, भारत में दो सौ मिलियन पेशेंट है वो डायबिटीज़ के। ये कुछ फैक्ट है वो आप यूज़ कर सकते हो, समथिंग समथिंग इतने इतने ऐसे करके उपयोग कर सकते हैं इस फैक्ट का। ठीक है जी। भारत में मधुमेह हमने देख लिया दो सौ मिलियन प्लस है, ये सौ मिलियन प्लस ऐसे है जिनका इलाज ही नहीं हुआ है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या क्या है, पहले तो है ना कुछ डायबिटीज़ के टाइप हमने देखे थे, कुछ ऐसे होते हैं जिसमें सुधार किया जा सकता है। तो डायबिटीज़ होता है जो जोखिम कारक, जोखिम कारक है। कुछ होता है जिनका हम नियंत्रण कर सकते हैं, जिसको कंट्रोल में कर सकते हैं, जैसे कि उच्च कैलोरी के कारण डायबिटीज़ हो रही है, कार्बोहाइड्रेट युक्त जो प्रोडक्ट हम खाते हैं, फैट युक्त जो आहार होते हैं, डाइट होते हैं, उनको खाते हैं, उनके कारण जो डायबिटीज़ उसे ठीक किया जा सकता है। या फिर कोई आप फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हो, एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर रहे हो, उसके कारण जो भी डायबिटीज़ होती है उसको ठीक किया जा सकता है। उसके अलावा ये जो तंबाकू होता है ना, टोबैको, उसका यूज़ करने के कारण डायबिटीज़ की बहुत ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है। तो इसके कारण भी जो तंबाकू के कारण जो भी डायबिटीज़ होती है उसे भी ठीक किया जा सकता है, ये चीज़ें भी होती देखने को मिलती है। उसके अलावा गर्भधारण के दौरान भी डायबिटीज़ होती है ना, जैसे कि बच्चे को हो गई, माँ को हो गई, अगर इनको भी अगर ठीक कर दिया जाता है तो बाद में देखने को नहीं मिलती, लॉन्ग टाइम तक ये बच्चे और माँ दोनों को देखने को नहीं मिल, मिल आखिर इनकी समस्या कम देखने को मिलती है। तंबाकू अगर छोड़ दिया जाए तो ये भी चुनौती देखने को नहीं मिलती है। भारत की चुनौती और डब्ल्यू एच ओ के लक्ष्य, डब्ल्यू एच ओ ने टारगेट, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने टारगेट बनाया है कि 2030 तक डायबिटीज़ के पेशेंट है उनका एक तो उपचार होना चाहिए, एक इसका निदान होना चाहिए, ऐसा डब्ल्यू एच ओ का टारगेट है। भारत में भी ये टारगेट बनाया गया है कि कैसे भी करके 80% लोगों का निदान होना चाहिए और ये ग्लाइकोसेमिक नियंत्रण उसको भी कंट्रोल को बढ़ाया जाना चाहिए, ऐसा भारत का भी टारगेट है। वे फॉरवर्ड के बारे में बात, हमने क्या क्या प्रॉब्लम देखी, तंबाकू के कारण होती है, टोबैको टोबैको के कारण होती है, ठीक है, वीमन में हो जाती है प्रेगनेंसी के दौरान, और हेल्दी लाइफ वगैरह नहीं है, हेल्दी लाइफ स्टाइल नहीं है तो भी ये देखने को मिलती है। तो ऐसे कई कारण देखे, फूड वगैरह का अच्छा नहीं खाते हैं, इसके कारण ये डायबिटीज़ होती है। अब क्या क्या सुधार करना है, जो समस्या है उसको सुधार कर दो तो आपको पॉइंट मिल जाएंगे। पहला, बेहतर निदान, स्वास्थ्य की जो भी है चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, अच्छे अच्छे जांच के कार्यक्रम होने चाहिए, लोगों को प्राथमिक जो सेवा के हैं उनका लाभ उठाने के लिए आगे प्रारंभ ऐसी सेवा दी जाए ताकि वो स्वास्थ्य सेवाओं का अच्छे से लाभ उठा सके, ठीक है। तो बेहतर निदान की आवश्यकता होनी चाहिए। साथ ही साथ में जीवन शैली में बदलाव, लाइफ स्टाइल है उसमें चेंजिंग होना चाहिए। जीवन शैली में बदलाव कैसे, खाने पीने की आदतों में सुधार हो, फिजिकल एक्टिविटी करे इसे प्रमोट किया जाए, और जो भी गति पड़े रहते पूरे दिन उनको भी ऐसी फिजिकल एक्टिविटी के लिए कार्यक्रम ऐसे विकसित करना ताकि वो फिजिकल एक्टिविटी कर सके। सामुदायिक आधारित कार्यक्रम होने चाहिए ताकि वो फिजिकल एक्टिविटी करे और गतिविधि गतिशील है उसमें, जीवन शैली है उसमें परिवर्तन देखने को मिले। उसके बाद में टोबैको को कम करने, तंबाकू का जो उपयोग है उसे कम करने के लिए भी पहल की जानी चाहिए। तंबाकू को रोकने के लिए और भी कार्यक्रम किए जा सकते हैं, जैसे हम अभी कार्यक्रम चला रहे हैं स्वास्थ्य के संबंधित, धूम्रपान है वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, वहाँ मधुमेह का रोग है उसका भी उजागर किया जाना चाहिए, तो ये सुधार किए जा सकते हैं। साथ ही साथ महिलाओं के स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाना चाहिए।
अगर गर्भवती महिला को इससे बचा दिया जाए धूम्रपान से, सॉरी मधुमेह से, तो ये है लॉन्ग टर्म में बेनिफिट इसके देखने को मिल सकते हैं। स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ जो बुनियादी ढांचा है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको विकसित करे तो इसकी समस्या वो समाधान किए जा सकते हैं। वैश्विक सहयोग को प्रमोट करना है, जो भी देश है वो सारे देश इकट्ठा करने हैं, जहाँ इस प्रकार की समस्या देखने को मिलते हैं उनको एक मंच पे लाना है और दोनों सभी सारे देश है, सारे स्टेक होल्डर एक साथ आए और जो भी ऐसे कार्यक्रम है उसमें एक दूसरे से सीखना है, अच्छी प्रैक्टिस कहाँ पे की जाती है उसे सीखना है और उसको आगे बढ़ाना, अपने देश में इम्प्लीमेंट करना, इस प्रकार के प्रयासों से इसको रोका जा सकता है। तो ये पूरा आर्टिकल था डायबिटीज़ से संबंधित, ठीक है। यहाँ पे ये यूक्रेन वगैरह से दे रखा है आर्टिकल, हम इसको नहीं देखेंगे, वही पुराने टॉपिक है वो कवर कर रहा है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो यहाँ पे बात हुई थी जर्मनी में है ना अभी ये स्नैप पोल है। स्नैप पोल क्या होता है, जैसे हमारी इलेक्शन दो हज़ार उनतीस में होने वाले हैं और ये टाइम से पहले इलेक्शन करवा दिए जाते हैं, इसे कहा जाता है स्नैप बॉल, यानी आकस्मिक चुनाव करवाए जाते हैं। अभी जर्मनी में हो रहे हैं, श्रीलंका में भी इस प्रकार के अभी चुनाव कंडक्ट हुए थे, तो इसे कहा जाता है स्नैप पोल। बस एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है वो निसार सैटेलाइट के बारे में, नासा इसरो का सैटेलाइट, इसके बारे में हम देख लेते हैं। निसार के बारे में बात करें, फुल फॉर्म क्या है, NASA ISRO synthetic aperture aperture radar, ये इसका फुल फॉर्म है। NASA ISRO synthetic aperture radar इसकी फुल फॉर्म है। ये है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, स्टैंड फॉर, ये हमने फुल फॉर्म देख ली। किसके द्वारा डेवलप किया गया था, ये National Aeronautics and Space Administration NASA और Indian Space Research Organisation ISRO, इस दोनों के द्वारा डेवलप किया गया था। इन दोनों के बीच में 2014 में एग्रीमेंट हुआ था, उसके तहत इसे डेवलप किया गया है। फंक्शन क्या करेगा, कि प्रत्येक तीन सालों में, तीन सालों में बारह दिन बाद में पूरे ग्लोब का चक्कर लगाएगा, वहाँ पे अर्थ पे लैंड कैसी है, ठीक है, आई सीट है वो किस प्रकार से काम कर रही है, आई सी आई से वहाँ पे क्या हुआ है, वो सारी चीज़ें वो बताएगी, पूरे प्लानट के बारे में बताने का काम करेगा। ये है निसार, फुल फॉर्म आपने देख ही लिए, तो ये निसार के बारे में कुछ दे रखा है। उसके बाद में बात करें फीचर की, तो ये अट्ठाईस सौ किलोग्राम का इसका सैटेलाइट है, अट्ठाईस सौ किलोग्राम का सैटेलाइट है। इसमें दोहरी आवर्ती इमेजिंग रेडार का उपयोग किया गया है ना, ड्यूअल फ्रिक्वेंसी है ना, उसका उपयोग किया गया है। नासा की ओर से एल बैंड रेडार है, जीपीएस है, और इसके अलावा ठोस राज्य रिकॉर्डर है, पेलो डेटा है वो नासा की ओर से दिया गया है। इंडिया के मतलब इसरो की ओर से क्या दिया गया, एस बैंड रेडार है, जी एस एल वी है लॉन्च सिस्टम, और जो उपग्रह है ये भारत के अंतरिक्ष यान है वो इसरो की ओर से दिया गया है। तो नासा ने क्या दिया, याद रखना आपको, एल बैंड नासा ने दिया है, G S L G P S है वो नासा ने दिया, जी पी एस नासा ने दिया है, और एडप्चर रेडार है वो नासा ने दिया। इंडिया ने एस बैंड दिया है और लॉन्च करने के लिए जी एस एल वी का उपयोग है वो इंडिया ने किया, इसरो ने किया है। तो ये पता होना चाहिए आपको इसके बारे में। इसमें उनचालीस फुट का एक स्थिर एंटीना भी रिफ्लेक्टर लगा हुआ है। ये रिफ्लेक्टर क्या करेगा, जो भी इस पर सूचना आएगी उसे ट्रांसमिट करने का, आगे पहुंचाने का काम करेगा। तो निसार के बारे में ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। अट्ठाईस किलोग्राम है, dual frequency imaging radar satellite इसमें लगा हुआ है, एल बैंड है, जीपीएस है, high capacity solid state recorder इसमें लगा हुआ है, पॉली डाइट सबसिस्टम लगा हुआ है, इसरो ने एस बैंड दिया है, G S L V launch system दिया है, और स्पेस क्राफ्ट है वो इसरो ने दिया है, ठीक है।
उनचालीस फीट का स्टेशनरी एंटीना इसमें रिफ्लेक्टर लगा हुआ है, वो जो भी सूचना है उसको आगे भेजने का काम करेगा। इसके बारे में हमने देख लिया है। और इसका ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करें तो ये observe subtle change in earth, earth के सरफेस में कोई परिवर्तन हो रहा है, रिसर्च को आगे बढ़ाएगा, जो जो घटनाएं हो रही है उसके बारे में बताएगा, तो रिसर्च करना ईजी हो जाएगा। साथ ही साथ में बात करें तो ये वॉल्केनिक जो इरप्शन होता है उसके बारे में, अर्थक्वेक के बारे में, लैंडस्लाइड के बारे में वार्निंग देगा और पता करेगा कि नेचुरल डिजास्टर उनके बारे में वार्निंग देने का काम करेगा। इसके अलावा ग्राउंड वाटर को देख सकते हैं लेवल कैसा है, और ग्लेशियर उनके बारे में चेक कर सकते हैं, प्लानेट फॉरेस्ट है वो बढ़ रहा है घट रहा है उसके बारे में पता कर सकते हैं, एग्रीकल्चर रीजन के बारे में पता कर सकते हैं, इसरो है वो कोई और जगह यूज़ कर सकता है, जैसे हिमालयन रीजन में यूज़ कर सकता है, लैंडस्लाइड हो रही है नहीं हो रही उसके बारे में पता कर सकता है, change in the coast line में क्या चेंजेस हो रही है उसके बारे में देख सकता है। उसके साथ साथ में इसमें हाई रेजोल्यूशन लगा हुआ है, जो सायरन उसमें हाई रेजोल्यूशन लगा है जिससे काफ़ी अच्छे से इमेज क्लियर हो सकती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल सकती है। वेदर मतलब मौसम की स्थिति है उसमें भी बिना मौसम, कोई भी कैसी भी प्रकार का मौसम है उसका भी ये भी काम करता है, बिना मौसम के चेक किए किस प्रकार से मौसम है, मौसम कैसा है, इसे चेक किए बिना भी ये काम कर सकता है। ये देखो नासा ने क्या क्या चीज़ें दी है और यहाँ पे इसरो ने क्या क्या चीज़ें दी है, ये एक बार आप देख लेना। बेनिफिट के बारे में बात करें, अर्थ साइंस के बारे में पता चलेगा कि किस प्रकार से जो डेटा मिल रहा है उसके बारे में हम पता कर सकते हैं। अर्थ सरफेस के बारे में, डिजास्टर मैनेजमेंट में हेल्प हो जाएगी, एग्रीकल्चर का डेटा मिलेगा तो एग्रीकल्चर में हेल्प मिलेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर मॉनिटरिंग में जैसे कि ऑयल का स्पिल हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, तो उसके बारे में पता होगा तो हम इंफ्रास्ट्रक्चर मॉनिटर आसानी से कर सकते हैं। क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके बारे में पता चलेगा, जैसे कि ग्लेशियर मेल्ट हो रहे हैं, सी लेवल बढ़ रहा है, तो वो सारी जानकारी हमें इससे मिल सकती है। तो इसी फ़ायदे हैं इसके बारे में। नेक्स्ट ये क्वेश्चन दे रखा है, पी वाई क्यू है, यूपीएससी ने पूछा था, तो इसके बारे में क्या क्वेश्चन है, इसरो ने 2014 में लॉन्च किया था, ठीक है, मंगलयान, उसके बारे में। तो यहाँ पर बात की गई है also called as Mars orbiter mission, पहला पॉइंट ये, यहाँ पर आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे दे रखा है, इसको भी एक बार पढ़ो कि सेकंड देश इंडिया बन गया था यूएस के बाद में। तीसरा पॉइंट यहाँ पे बन गया है, इंडिया ओनली ऐसी कंट्री है जिसने स्पेसक्राफ्ट को अपने पहले ही जो एकमात्र प्रयास में इसे बना दिया गया था। तो ये तीन पॉइंट इस प्रकार से दे रखे हैं। तो मार्स ऑर्बिटर मिशन भी कहा जाता है। यूएस के बाद मंगल के चारों ओर करने वाला इंडिया दूसरा देश बना। इंडिया एकमात्र ऐसा देश है जिसने अंतरिक्ष के मंगल के चारों ओर चक पहली बार कक्षा में सफलता हासिल की है। तो देखो भारत यूएसए के बाद में पहला देश है, ये तो गलत है, दूसरा देश है, तो दो हटा दो, जहाँ जहाँ दो है उसको हटा दो, ये हट गया, ये हट गया। हमें पता है कि तीसरा सही है कि इंडिया एकमात्र ऐसा देश ने पहली प्रयास में पूरा किया था, तो तीसरा इसमें दे रखा है और पहला ऑटोमेटिक सही है, तो हमारा आंसर आ जाएगा सी आ जाएगा आंसर। यहाँ पे देखो आंसर सी आ जाएगा। ये इसके बारे में था। ये फिर और क्वेश्चन दे रखे है, इसे आप आराम से पढ़ना, एक्सप्लेनेशन भी है, मेंस का क्वेश्चन भी दे रखा है, इसे आराम से पढ़ना। नेक्स्ट जो आर्टिकल है त्रिपक्षीय विद्युत लेन देन के बारे में, तीन देश नेपाल, इंडिया और बांग्लादेश, इन तीनों के बीच में विद्युत लेन देन जो इलेक्ट्रिसिटी है उसकी लेन देन के लिए एक योजना शुरू की है। तो भारत ने अपने ग्रिड के जरिए नेपाल से बांग्लादेश के लिए विद्युत आपूर्ति की एक प्रयास शुरू किया है। ये त्रिपक्षीय पहला लेन देन का प्रयास है। इसमें एनटीपीसी भारत की ओर से, नेपाल की ओर से नया और बांग्लादेश की ओर बांग्लादेश पावर डेवलपमेंट, ये विद्युत की बिक्री के लिए समझौते पर हस्ताक्षर की है। इससे बांग्लादेश, नेपाल से बांग्लादेश में बिजली को भेजा जाएगा और इसमें 40 जो मेगावाट है वो बिजली निर्यात की जाएगी, एक्सपोर्ट की जाएगी। बेनिफिट बहुत ज़्यादा होंगे, सहयोग बढ़ेगा, जो भी स्टेक है उनको परस्पर लाभ होगा और देशों के बीच में संपर्क है वो बढ़ेंगे। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो बैक्टीरियल कंप्यूटर के बारे में। क्या हुआ, कोलकाता के रिसर्चर्स थे, उन्होंने थिंक टैंक बायोलॉजी में महत्वपूर्ण सफलता हासिल की। कैसे की है उन्होंने, क्या किया, बैक्टीरिया को, जो बैक्टीरिया होते हैं उसमें इंजीनियर करके जो कंप्यूटेशनल होते हैं वो कार्य करने में उसको सक्षम बनाया। मतलब क्या किया उन्होंने, इन्होंने एक जेनेटिक सर्किट होता है, ये मान लो जेनेटिक सर्किट है, इसकी प्रणाली विकसित की। अब जेनेटिक सर्किट क्या होता है, ये एक जैविक प्रणाली होती है। इसमें क्या होता है, सेल्स होती है ना, कोशिकाएं होती है, इस कोशिका, ये सेल है, ये सेल है, इन जो अलग अलग प्रकार की सेल होती है उनको ये एक दूसरे के साथ में रिएक्ट कर सके, प्रतिक्रिया कर सके, संचार कर सके, इस प्रकार से दोनों को जोड़ दिया गया है। यानी कि एक दूसरे के साथ में प्रतिक्रिया कर सके, संचार कर सके, इस प्रकार से इसे सर्किट में बना दिया। तो जेनेटिक सर्किट, ये एक जेनेटिक सर्किट बन गया। इससे क्या होगा, इससे यही होगा कि आर्टिफिशियल न्यूरल जो न्यूरल्स होता है उसके नेटवर्क के रूप में ये कार्य, आर्टिफिशियली ये नेटवर्क के रूप में कार्य करेंगे और ये एक एप्टेक्स तक मैथमेटिक्स के रूप में भी सक्षम हो जाएंगे। इसी बैक्टीरियोस के रूप में भी कार्य करेगा। उपयोग, इसके फायदे क्या क्या हुए, इसके फायदे होंगे बीमारी की शुरुआत में पता लगाया जा सकेगा, कार्बन है उसको अलग किया जा सकता है, फास्ट कंप्यूटिंग की जा सकती है। तो बैक्टीरियल कंप्यूटर बनाया गया है जिसमें जेनेटिक सर्किट का यूज़ किया गया, सारी जो बैक्टीरिया होती है आपस में संचार करवा दिया गया, मिला दिया गया, तो ये बेनिफिट हमें देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आयुष्मान वंदना योजना के बारे में। क्यों न्यूज़ में है, अभी इसे स्टार्ट किया गया, दस सात दस लाख से ज़्यादा लोग हैं वो इसमें जुड़ चुके हैं, इसलिए ये न्यूज़ में है। बात करें आयुष्मान वंदना योजना के बारे में, ये तो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना थी ना, प्रधानमंत्री पीएमजे, ये पीएमजे योजना थी ना, उस योजना का एक पार्ट है। पीएम जन योजना को 2018 में शुरू किया गया था, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। इसका उद्देश्य था कि सभी को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज में इसका उद्देश्य था, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज इसका उद्देश्य था। ये 2018 में शुरू की थी, तो इसी के एक पार्ट के रूप में आयुष्मान वंदना योजना शुरू की गई है, ठीक है। और आयुष्मान वंदना योजना में क्या होगा, इसमें 70 साल से ऊपर के जो लोग हैं उनको फ्री में हेल्थ केयर सेवा प्रोवाइड की जाएगी, फ्री में स्वास्थ्य संबंधी जो सेवाएं हैं वो दी जाएगी, निःशुल्क स्वास्थ्य सेवा और देखभाल है वो 70 वर्ष से अधिक उम्र के जो लोग हैं उनको प्रोवाइड करवाई जाएगी। इसमें आयुष्मान वय वंदना कार्ड भी जारी किया जारी किया गया है और कहीं तारी जो बीमारियां होती है उसमें निःशुल्क फ्री में सुविधा प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट है पॉलिनेटर परागकण के बारे में क्या है, ये होता है वेस्टर्न बी, यानी कि पश्चिमी मधुमक्खियाँ और जो जंगली परागकण होते हैं, पॉलिनेटर होते हैं, उनके बीच में रोग हो जाता है, जो संचरण से रोगजनक हो जाता है, इसकी एक खोज की गई है, इसका प्रूफ मिला है। अब बात करें वेस्टर्न बी, पश्चिमी मधुमक्खियों की, तो ये एक वायरस होता है, विषाणु होता है, उसका भंडार होता है। ये जो जंगली परागकण होते हैं ना, पॉलिनेटर, उसको संक्रमित कर जाता है, जिसके कारण इनको खतरा उत्पन्न होता है। पॉलिनेटर के बारे में बात करें, पॉलिनेटर क्या होता है, ये देखो पहले एग्जाम्पल से समझ लो। ये है वेस्टर्न बी और ये पॉलिनेटर। पॉलिनेटर में कौन कौन आता है? पॉलिनेटर में मधुमक्खी आ जाती है, बी आ जाती है, तितलियाँ आ जाती है, और जो बर्ड्स होते हैं वो आ जाते हैं, चमगादड़ आ सकते, ये आ जाते हैं पॉलिनेटर में। अब जो वेस्टर्न बी होती है, पश्चिमी जो ये मधुमक्खियाँ होती है, ये क्या बीमारी में, इसमें इनमें बीमारियाँ फैला देती है, इनके लिए खतरा बन जाती है। ठीक है, ये हमने देख लिया। अब बात करें परागकण की, मधुमक्खियाँ, तितलियाँ, पक्षियाँ, चमगादड़, ये सब इनमें आते हैं। ये क्या करते हैं, एक पादप होता है, इससे पराग को लेके दूसरे पादप तक लेके जाते हैं। तो यहाँ पर जितनी भी फूल की प्रजातियाँ हैं, जो पादपों की प्रजातियाँ हैं, फसलों की प्रजातियाँ हैं, उनमें पराग कैसे होता है, तो इसमें ये पॉलिनेटर महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, एक जो इनमें प्रजनन होता है ना पादप में, तो उसमें ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट है एपोबैक फैमिली के बारे में। एम्पेक्स वॉरा नाम ये जो है ना वायरस एमपॉक्स, ये काफ़ी सुर्खियों में था। एमपॉक्स वायरस काफ़ी सुर्खियों में था। तो इस एमपॉक्स वायरस की क्लेड, ये क्लेड सी का मतलब होता है clade one A, clade one A strain से, ये क्लेड वन ए स्ट्रेन क्या होता है, ह्यूमन टू ह्यूमन संचरण करता है। ठीक है, तो एमपॉक्स वायरस का क्लेड ए वन स्ट्रेन है, वो मानव से मानव में संचरण करता है, और अभी इसका प्रूफ मिल चुका है। अभी जो साइंटिस्ट थे उनको इसका प्रूफ मिल चुका है, तो इससे संबंधित है। अब ये संचरण कैसे होता है, ये एपोबैक्स, अपोबैक्स जो म्यूटेशन होता है उसके कारण होता है। अपोबैक्स म्यूटेशन में क्या होता है, इसमें ये होता है कि डीएनए होता है उसमें म्यूटेशन हो जाता है, उसके कारण ये उत्पन्न होता है। अपोबैक के बारे में बात करें तो अपोबैक की फुल फॉर्म है LOP protein B M R N A editing enzyme catalytic polypeptide like. ये इसकी फुल फॉर्म याद रखने की आवश्यकता नहीं, बहुत लंबी आपको याद रहेगी भी नहीं। ये प्रोटीन फैमिली, प्रोटीन जो फैमिली होती है उससे होता है, प्रोटीन की अलग अलग फैमिली होती है। ये अपोबैक है, ये प्रोटीन की फैमिली से है। ये मानव के स्वास्थ्य में कई कार्य करने में संपन्न है। ये आरएनए और सिंगल डीएनए दोनों से प्राकृतिक रूप से जुड़ने की इसमें क्षमता होती है। अब डीएनए में म्यूटेशन होता है उसमें ये होती है, प्राकृतिक रूप से होती है। अब अपोबैक होता है, इसमें प्रोटीन जो वायरस होता है, जो वायरस अलग प्रकार का, वो इसे गलती करने पे मजबूत मजबूर कर देता है, जिससे अपोबैक में गलती हो जाती है और इससे क्या होता है, कई सारी बीमारियां देखने को मिल जाती है। तो ये अपोबैक के बारे में था। अपोबैक क्या है, एक प्रोटीन फैमिली से है जो मानव के डीएनए और आरएनए दोनों से जुड़ के काम करता है और कई और कार्य करने में सक्षम है। इसमें ये वायरस है उसे कोई प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जिसके कारण कई स्वास्थ्य में बीमारियां देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट है इंडियन ओशन डाइपोल के आईओडी के बारे में, हिंद महासागर द्विध्रुव के बारे में। न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, हम बात कर लेते हैं आईओडी के बारे में। ये देखो, ये इंडिया है, ये श्रीलंका है, यहाँ पे अच्छे से देख लो।
ये देख लो, ये इंडिया है, ये श्रीलंका, और ये है अफ्रीका, ये है ऑस्ट्रेलिया, ये है इंडियन ओशियन, ठीक है। अब ये वेस्ट इंडियन ओशियन है, ये ईस्ट इंडियन ओशियन है। अब ये जो इंडियन ओशियन डाइपोल है ये क्या करता है, टेम्परेचर के अंतर को बताता है, तापमान में अंतर है उसको ये मेजर करता है। अगर हम बात करें, ये दो प्रकार का होता है, इंडियन ओशियन डाइपोल है दो प्रकार का होता है, एक पॉजिटिव इंडियन ओशियन डाइपोल होता है, एक होता है नेगेटिव इंडियन ओशियन डाइपोल। तो पॉजिटिव और नेगेटिव इंडियन ओशियन डाइपोल में फर्क क्या होता है? बात करें पॉजिटिव इंडियन ओशियन डाइपोल की, तो इसमें क्या होता है, ये वेस्टर्न साइड का है ना, इंडियन ओशियन वेस्ट पश्चिमी साइड का, ठीक है, कहाँ अफ्रीका के आसपास का रीजन है, यहाँ पर आपको तापमान ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर अफ्रीका के आसपास का जो हिंद महासागर है वहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा, ठीक है, अगर वहाँ पे तापमान ज़्यादा होगा तो क्या होगा, बारिश कहाँ ज़्यादा होगी, बारिश अफ्रीका और भारत में ज़्यादा देखने को मिलेगी। अगर इंडियन ओशियन डाइपोल पॉजिटिव है, इसका मतलब है अफ्रीका के आसपास का जो भारत हिंद महासागर है, ठीक है, यहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा, यहाँ तापमान ज़्यादा होगा तो ये अफ्रीका और भारत में बारिश ज़्यादा होगी। फिर बात करें, हमने बात करी पहले तो धनात्मक इंडियन ओशियन डाइपोल की, मतलब पॉजिटिव की। अब नेगेटिव है, इसका मतलब है जो ऑस्ट्रेलिया है ना उसके आसपास का हिंद महासागर है वहाँ पर तापमान ज़्यादा है। अगर ऑस्ट्रेलिया के आसपास का हिंद महासागर का तापमान ज़्यादा है, इसका मतलब ये है कि भारत और आसपास के रीजन में बारिश कम होगी, ऑस्ट्रेलिया के आसपास में बारिश ज़्यादा होगी। कारण क्या है, तापमान ज़्यादा होगा, यहाँ पर क्या होगा, प्रेशर कम होगा, प्रेशर कम होगा, इसका मतलब बारिश वारिश यहाँ पे ज़्यादा होगी। इस प्रकार से ये काम करता है। तो आप इंडियन ओशियन डाइपोल के बारे में समझोगे। इंडियन ओशियन डाइपोल ये क्या है, ये तापमान के हिंद महासागर में तापमान के अंतर के को बताता है, हिंद महासागर में तापमान के अंतर को बताता है। इसी जैसे नीनो होता है ना, अल नीनो ला नीनो, तो ये भारतीय हिंद महासागरीय नीनो भी कहा जाता है। अगर पॉजिटिव मतलब भारत में बारिश ज़्यादा होगी, नेगेटिव मतलब भारत में बारिश कम होगी। पॉजिटिव मतलब अफ्रीका के साइड का जो पश्चिमी हिंद महासागर है वहाँ पे तापमान ज़्यादा है, नेगेटिव मतलब पश्चिम का साइड का जो हिंद महासागर है वहाँ पे तापमान कम है, ऑस्ट्रेलिया के आसपास का जो हिंद महासागर है, पूर्वी हिंद महासागर है, वहाँ पर तापमान ज़्यादा है। तो ये इंडियन ओशियन डाइपोल के बारे में कुछ पॉइंट थे। नेक्स्ट है समान सुरक्षा प्रोटोकॉल, यूनिफॉर्म प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल के बारे में। भारतीय ग्रिड है ना, पहले केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण ने इंडियन जो ग्रिड के यूज़र है उनके प्रोटोकॉल का लक्ष्य रखा है। इसमें टारगेट है कि 2030 तक पैंतालीस चार सौ पचास जो गीगावाट है वो रिन्यूएबल एनर्जी भारत में प्रोवाइड की जाएगी, सभी को सुरक्षित रखा जाएगा और सभी के जो ग्रिड है उनको सुरक्षा प्रोवाइड की जाएगी। इसमें जो दोषपूर्ण उपकरण है उनको अलग अलग करने में मदद की जाएगी, सुरक्षा प्रणालियों को मजबूत किया जाएगा, दोषपूर्ण संचालन उसे बचाने में ये कार्य करेगी। तो कुछ पॉइंट है। तो समान सुरक्षा प्रोटोकॉल क्या है, ये केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण ने भारतीय जो ग्रिड यूजर होते हैं उनको सुरक्षा प्रदान करने के लिए ये प्रोटोकॉल लाया। थोड़ा सिंपल सा पॉइंट आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट करीबा लेक के बारे में, करीबा लेक के बारे में नेक्स्ट आर्टिकल है। इसमें क्या बात करेगी ये करीबा लेक है, उसका जल स्तर है वो कम हो रहा है। ये पॉइंट आप याद रखना। अब बात करते हैं, एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हो, कहीं क्लाइमेट चेंज से संबंधित आपको एग्जाम्पल देना हो वहाँ पे करीबा लेक का एग्जाम्पल दे सकते हैं। बात करें करीबा लेक के बारे में तो world largest man made lake है, आदमी द्वारा मानव निर्मित विश्व की सबसे बड़ी ये लेक है। कहाँ पर ये लेक है? एक कैपिटल है जाम्बिया, अफ्रीका में है, दूसरी है जिम्बाब्वे। जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच में है। बनाई गई थी 1955 में, 1955 में इसे बनाया गया था। यहाँ पर जो जाम्बेजी रिवर है उस पर बांध बनाया गया था, उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया था। 1950, 1950 में ये जो दोनों देश हैं इसे रेड रोडेशिया कहा जाता था और ये किसके, ब्रिटिश के शासन के तहत था। तब इसे जो लेक है इसे बनाया गया था 1950 में। और भी जिम जाम्बिया है, जिम्बाब्वे है, वहाँ पर ये इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोवाइड करती है और कहीं जो मत्स्य यूज उद्योग वगैरह होते हैं उसमें भी बेनिफिट ये प्रोवाइड करने का काम करती है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो नाइजीरिया के बारे में। नाइजीरिया कैपिटल कौन सी है? अबूजा। नाइजीरिया की कैपिटल कौन सी? अबूजा। ये रहा नाइजीरिया का मैप, ठीक है। आसपास के कंट्री आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी कंट्री आसपास में। पहला है नाइजर, नाइजर के आसपास में, ये वेस्ट अफ्रीका में, ये रहा अफ्रीका का मैप है ना, तो पश्चिमी अफ्रीका में यहाँ पे है। एक तो नाइजर है इसका, एक चाड इसमें नेबर कंट्री है जिससे बाउंड्री लगती है, कैमरून है इससे भी बाउंड्री लगती है, बेनिन है इससे बाउंड्री, यहाँ पे बेनिन है, ऊपर नाइजीरिया है, इस पर चाड आ गया, तो इन देशों से इसकी बाउंड्री लगती है। सी से तो अटलांटिक सी है और गिन्नी की बे ऑफ गिनी गिन्नी है उससे भी इसकी बाउंड्री लगती है। संरचना के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जोस का पठार है, उड़ी पठार यहाँ पर है, माउंटेन है प्लेटियो है, फिर माउंट डिमलांग यहाँ पर है स्थित है। उसके बाद में सोकोटो का मैदान है, चाड बेसिन यहीं पर है, नाइजर रिवर है, बेनू रिवर वो भी यहीं पर है। कहीं इंपॉर्टेंट लेक लाइक चाड लेक है ना वो यहाँ पर है, काफ़ी देशों के बीच में चाड है, चाड, कैमरून, नाइजीरिया, इन देशों के बीच में जो मीठे पानी की काफ़ी बड़ी झील है वो वहीं पे यहीं पर है। तो ये सारे हमने देखा नाइजीरिया के बारे में। नेक्स्ट ये बारह आर्टिकल पूछे पूरा इससे संबंधित था। ये देखो ये आर्टिकल नॉर्थ कोरिया से संबंधित है। नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया और चाइना के बीच में यहाँ पर येलो सी है, यहाँ पे साउथ ईस्ट मतलब ईस्ट सी है, इन दोनों के बीच में। कैपिटल कौन सी है? प्योंगयांग कैपिटल है और इसकी वोन है वो इसकी करेंसी है। नेता कौन है? किम जोंग उन, किम जोंग उन है इनके नेता है। कोरिया लैंग्वेज है और ये हम दे चुके हैं। इनके प्राइम मिनिस्टर कौन है? किम टोंग हुन है, वो इनके प्राइम मिनिस्टर है। उसके बाद में अब्दुल गफ्फार खान के बारे में और इनके बारे में बात करें तो इन्हें सीमांत गांधी, फ्रंटियर गांधी के रूप में भी जाना जाता था। इन्होंने 1920 में जो हमारा खिलाफत आंदोलन हुआ था इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इन्होंने खुदाई खिदमतगार यानी लाल शर्ट का आंदोलन था वो उन्नीस सौ उनतीस में चलाया था और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ये आर्टिकल है वो अब्दुल गफ्फार खान के बारे में, ठीक है जी। तो और यहाँ पे ये दे रखा है। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.